पीएचसी में 203 लोगों का कोरोना चेक, 70 का रिपोर्ट आना बाकी। रंगरा पीएचसी में 203 लोगों का कोरोना जांच किया गया, जिसमें रैपिड एंटीजन किट से किए गए 133 लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर रंजन ने जानकारी देते हुए बताया कि 70 लोगों का आरटीपीसीआर किया गया है, जिसका रिपोर्ट दो दिन बाद आना है। डॉक्टर रंजन ने कहा कि पिछले दिनों किए गए आरटीपीसीआर की रिपोर्ट भी नेगेटिव आई है। तीन हजार बच्चों को दी गई विटामिन ए की खुराक। रंगरा चौक प्रखंड क्षेत्र में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और स्वास्थ्य कर्मियों द्वारा कुल तीन हजार बच्चों को विटामिन ए की खुराक दी गई है। जानकारी देते हुए रंगरा पीएचसी की स्वास्थ्य प्रबंधक श्वेता कुमारी ने कहा कि दो से नौ वर्ष तक के सभी बच्चों को यह खुराक दी जानी है। प्रयास किया जा रहा है कि प्रखंड में एक भी बच्चा इस खुराक से वंचित न रहे। मास्क चेकिंग अभियान में पुलिस ने वसूल किया 250 रुपये जुर्माना। रंगरा पुलिस द्वारा चलाए गए मास्क चेकिंग अभियान में पुलिस ने बिना मास्क के ही घर से निकले पांच लोगों से 250 रुपये जुर्माने की राशि वसूल की है। रंगरा ओपी थानाध्यक्ष महताब खान ने कहा कि कोरोना से बचाव के लिए प्रत्येक नागरिक की यह जिम्मेदारी है कि वे मास्क अवश्य पहनें और सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन करें। झल्लूदास टोला में कंबलों का वितरण। रंगरा चौक प्रखंड के झल्लूदास टोला निवासी युवा समाजसेवी राजकुमार रजक ने कड़ाके की ठंड को देखते हुए गांव में कंबलों का वितरण किया है। राजकुमार ने कहा कि मानव सेवा करना ही असली सेवा है। वे इस तरह के कार्य के लिए समाज के सक्षम लोगों को प्रेरित भी कर रहे हैं।